Hey guys, welcome back to my channel. मैं अंकिता आज आपके साथ एक न्यू रेसिपी लेके आ गई हूँ। आज हम बनाने वाले हैं besan chutney. Gujarat special fafda, methi pakoda and khaman के साथ खाए जाने वाली बहुत ही प्रसिद्ध चटनी, मतलब कि besan chutney बनाना आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ, जिसे आप खमन के साथ सर्व कर सकते हो, फाफड़ा जलेबी जो फेमस है गुजरात का उसके साथ सर्व कर सकते हो, या फिर मेथी के पकोड़े के साथ भी इसे सर्व किया जाता है, जो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आज हम सीखते हैं besan chutney बनाना। besan chutney बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम ingredients से बहुत ही कम टाइम में ये बन जाती है। ये बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए आज की रेसिपी देख लेते हैं। besan chutney बनाने के लिए हमें चाहिए बेसन 3 tbsp, जिसे मैंने छान लिया है, पानी, नमक, शुगर, हरी मिर्ची कटी हुई, हल्दी पाउडर, ड्राई सरसों के दाने मतलब ऑयल, 1 ग्लास पानी। अभी हम एक कढ़ाई रख देंगे, इसमें हम डालेंगे ऑयल। यहाँ पे मैंने 2 tbsp जितना ऑयल ऐड किया है। अभी हम इसमें डालेंगे सरसों के दाने मतलब राई 2 tbsp, हरी मिर्ची, ये मैंने 3 हरी मिर्ची काट के ले ली है, बारीक काट लेनी है इसे। हल्दी पाउडर half tbsp जितना, 1/4। अभी इसमें हम डालेंगे 1 ग्लास पानी, वाटर, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमें इसमें डालना है नमक एंड शुगर। यहाँ पे मैंने half tbsp नमक एंड 1 tbsp जितनी शुगर ऐड की है। अभी इसको अच्छे से होने देंगे थोड़ी देर। अभी हम बेसन को इस तरह से मिक्स कर लेंगे पानी में और बेसन का एक पेस्ट बना लेंगे। अभी हम इसको पानी में ऐड करेंगे, चटनी में ऐड करते जाएंगे। अभी हमें थोड़ा ही ऐड करना है फ्रेंड्स। इसे अच्छे से हिलाते जाएंगे। अभी हम गैस को स्लो कर देंगे या फिर बंद कर दो आप।
और उसके बाद हमें ये सारे मिक्सचर को इसमें ऐड कर लेना है और फिर गैस की फ्लेम ऑन कर लो और फिर इसे इतना गाढ़ा हो जाए तब तक पका लो। ये हमारा besan chutney बनके रेडी हो गई है। इसे आप सर्व कर सकते हो खमन, फाफड़ा या फिर मेथी के पकोड़े के साथ। ये बहुत अच्छी लगती है। तो आप भी इसी तरह से घर पे मार्केट जैसी besan chutney बनाइए, खाइए और आपके अनुभव मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो लेके मैं आती रहूँगी, तो मेरी इस चैनल को ज़रूर फॉलो करें।
फ्रेंड्स, अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया है और हेल्पफुल लगा है तो मेरे इस वीडियो को एक लाइक कर दें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हो और कोई क्वेरी हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो। एंड हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें एंड उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी हिट कर दें, जिससे कि मेरी आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो लेके मैं एवरीडे आती रहूँगी, तो एवरीडे ऐसे ही अच्छे वीडियो देखने के लिए मेरी इस चैनल को सपोर्ट करना ना भूलें। Thank you for watching my viewers. Have a good day.